आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमारे पास क्वेश्चन गिवन है which of the following relations is और are correct. Multiple choice question है, वन से ज़्यादा आंसर्स हो सकते हैं। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें दो चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है। फर्स्ट चीज़ ये कि साइन और कॉस जो होता है, उसी तरह से सेक और कोसेक होता है, टेन और कॉट होता है, वो इंटरचेंज कब होता है, प्लस थीटा रहता है तो, और कब इंटरचेंज नहीं होता है। तो जब भी odd multiple of pi by two रहता है तो वो साइन कॉस में चेंज हो जाता है, कॉस साइन में। इसी तरह से सेक और कोसेक भी चेंज होता है और टेन और कॉट भी चेंज होता है। लेकिन जब even multiple of pi by two रहता है तो ये चेंज नहीं होते हैं, सिर्फ साइन में चेंज हो सकता है। और साइन का जो चेंज होता है वो डिपेंड करता है क्वाड्रेंट पे। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट पे सारे पॉजिटिव होते हैं, सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन और कोसेक पॉजिटिव होता है, थर्ड क्वाड्रेंट में टेन और कोट पॉजिटिव होता है और फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस और सेक पॉजिटिव होता है। तो इस क्वेश्चन में फर्स्ट में हम ऑप्शन है गिवन है हमें, सारे ऑप्शन को हम अलग-अलग करके एनालाइज करेंगे। तो ए में हमें गिवन है sine 90 plus theta equal to cos minus theta, तो एल एच एस ले लेते हैं। साइन 90 प्लस थीटा यानी कि सेकेंड क्वाड्रेंट, सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है, पॉजिटिव होता है, और 90 प्लस थीटा है यानी कि odd multiple of pi by two, तो ये चेंज हो जाएगा, तो ये हो जाएगा कॉस थीटा। आर एच एस देखते हैं, आर एच एस में cos minus theta, minus theta यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट से फोर्थ क्वाड्रेंट में चला गया, और फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है, पॉजिटिव होता है, तो ये भी हो गया कॉस थीटा। एल एच एस और आर एच एस इक्वल हो गए, तो ये हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है। अब ऑप्शन बी देख लेते हैं। ऑप्शन बी में sine 180 minus theta equal to cos 90 minus theta दिया गया है, तो साइन 180 माइनस थीटा, 180 है यानी कि पाई बाय टू का इवन मल्टीपल है, तो साइन का साइन ही रहेगा। अब ये देखना है कि इस, इसमें जो साइन कन्वेंशन है वो क्या होगा। 180 माइनस थीटा है यानी कि सेकेंड क्वाड्रेंट में, और सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है, तो sine 180 minus theta sine theta ही हो जाएगा। ये हो गया एल एच एस। अब आर एच एस देख लेते हैं। आर एच एस में कॉस 90 माइनस थीटा है, 90 में तो चेंज हो जाता है, और first quadrant cos 90 minus theta, 90 minus theta first quadrant में लाई करता है, cos 90 minus theta sine theta हो जाएगा। आर एच एस भी हो गया हमारा साइन थीटा, ये भी सही है, मतलब ऑप्शन बी करेक्ट है। अब ऑप्शन सी में देख लेते हैं। ऑप्शन सी में दिया गया sine 360 minus theta, 360 यानी कि even multiple of pi by two, तो साइन जो है वो यही रहेगा, तो हो जाएगा एल एच एस हो जाएगा Sine 360 माइनस थीटा है, 360 माइनस थीटा यानी कि फोर्थ क्वाड्रेंट, फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन जो है वो नेगेटिव होता है, तो ये हो जाएगा minus sine theta. R H S देख लेते हैं, cos 360 minus theta, cos 360 minus theta, fourth quadrant में कॉस पॉजिटिव होता है तो ये हो जाएगा कॉस थीटा। ये इक्वल नहीं हुआ, मतलब सी ऑप्शन करेक्ट नहीं है। अब डी ऑप्शन, डी ऑप्शन में हम लोग देख लेते हैं, साइन 180 प्लस थीटा, 180 प्लस थीटा थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करता है और 180 मतलब साइन का साइन ही रहेगा, तो ये हो जाएगा साइन थीटा माइनस में, क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट में साइन नेगेटिव होता है। और कॉस 90 माइनस थीटा है, कॉस 90 माइनस थीटा को हम लोग कर सकते हैं कॉस 90 माइनस थीटा यानी कि साइन थीटा, ये एल एच एस में माइनस साइन थीटा था और आर एच एस हो गया हमारा cos 90 minus theta sine theta, ये भी इक्वल नहीं हुआ, मतलब ये भी ऑप्शन गलत दिया हुआ है। तो हमारे आंसर्स इसमें हो जाएंगे option A and option B. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।